भाराश्र के डिप्टी सीएम और वित्यमंदरी दिवेंदर फणनाविस ने वित्यवर्ष 2023 के लिए राज का बजट पेश किया ये एक नाशिंदे सरकार का पहला बजट है उप्प मुख्यमंदरी के मुताबिक महराश्र का बजट 2023 किसानों, महिलाओं, युवाओं, रोजगार और पर्यावरण परध्यान देने के साथ पंजामरित के सिध्धान पर आधारित है जानते हैं बजट की बड़ी खोशनाएं राजपरिवान की सभी बसों में महिला यात्रियों को 50 फीसिदी की छूट दी जाएगी इसके लावा महिलाओं को स्टैंब ड्यूटी पर 1 फीसिदी की छूट मिलेगी प्रधान मंतरी कृशी सम्मान निधी योजना की तहत किसानों को हर साल 12,000 मान दे दिया जाएगा जिसमें 6,000 केंद्र और 6,000 राज सरकार देगी लेक लाटकी स्कीम में पीले और नारंगी राशनकार धारकों को लड़की पैदा होने पर 5,000 पहली कक्षा में जाने पर 4, छटी में 6 और ग्यारवी में 8,000 दिये जाएगे बालिक होने पर 75,000 मिलेंगे दिवकांत बाला सहाफ ठाकरे के नाम पर पूरे राज में 700 अपला दवाखाना और शध्याले शुरू किये जाएगे जिसके जरिये मुफ्ति लाच किया जाएगा उदब बाला साफ ठाकरे शिफसेना के नेता अधित्ति ठाकरे ने कहा कि 2015-19 में भी सरकार ने वादे किये थे लेकिन उन में से कितने पूरे हुए जो लोग बजट में आसवाशन दे रहे हैं वो गद्दार है मुख्यमंद्री एकनाशिंदे ने इस बजट को एतिहासिक और समवेशी करार दिया है तो वहीं महराश्ट के विपक्षी नेताओं ने महराश्ट के विधान भवन की सीडियों पर आंदोलन किया विपक्ष ने आरोप लगाया कि सरकार ने बजट में आम लोगों को कोई रहत नहीं दी है विपक्ष का कहना है कि सिर्फ बड़ी बड़ी घोचलाय सत्ता पक्ष द्वारा बजट में की गई है महराश्ट विधान सभा के बार NCP विधायकों ने कगदू लेकर महराश्ट सरकार के खिलाफ विरोध प्रदरशन किया है